ओम शांती, तीन फेवरी की शिवर्दान में अपसको सोगत है, त्रिकाल दर्शी स्थिती द्वारा तीनो कालों का स्पष्ट अनुभव करने वाले मास्टर नौलेज़ फुल भवा, जो त्रिकाल दर्शी स्थिती में स्थित रहते हैं, वह एक सेकेंड में तीनो कालों को जोस्ट देख सकते हैं, समय के थे भूथ काल, वरतमान काल, भाव शिकाल को डेख सकते हैं कि अभी मैं जो कर रही हूं आतमा ये कर रहा हूं वा इन मैं उसकी क्या प्राप्टी करी थी वेिजैना सोगत है अभी मैं जो कर रहा हूँ तो कल क्या थे आज क्या है और कल क्या होंगे कल क्या थे देवता थे आज क्या है ब्रामन है कल क्या बनेंगे देवता बनेंगे फिर से उनके आगे सब सपष्ट हो जाता है नॉर्मल भी कोई एकर इंसान देखता है कि आज में कितनी पढ़ाई कर रहा हूं पहले कितनी पढ़ाई करी मैंने अभी कितनी पढ़ाई कर रहा हूं उसका मुझे आगया के result कितना में लेगा और क्या पढ़ाई कर पहूंगा तो उसके साब से मेरे माकस आएंगे simple example जैसे कोई भी देश में जब टॉप पॉइंट पर खड़े होकर सारे शेहर को देखते हैं तो मज़ा आता है ऐसे ही संगम जो टॉप पॉइंट है इस पर खड़े होकर तीनों कालों को देखो और फलक से कहो कि हम ही देवता थे और फिर से हम ही बनेंगे इसी को कहते हैं master knowledgeful कि हाँ अगर आप से संगम जोग पर हो और आप पूरे दुनिया की हालत को देख रहे हो और सारे ज्यान को एक निचोड में जाकर आप एक बिंदू पोइंट बना देते उस अर आप ऊपर से देखते हूँ तो आपको यह सूस हो तक हाँ हम ही वह आत्म है थी जो देवता थे, हम ही वह आत्म है जो देवता बनेंगे गेराई से समझने के लिए ब्रह्मकुमारी सेंटर पर चाहिए ओम शन्ति